हाई फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुती टेस्टी सा स्नैक जो स्ट्रीट फूड है बहुती फैमस हम बनाएंगे चना जोर गरम शाट जो बहुत असानी से बन जाते हैं इतनी हलकी होती है आप इसको कभी भी बना कर खा सकते हो तो यहाँ पर एक बॉल अस्तमाल कर रही हूँ आपके पस जो नमकीन एविलेबल हो आप वो ले सकते हो साथ में मैं डाल रही हूँ छणी की डालवली नमकीन अब इसमें जाएगा एक ब्याज बारी कटा हुआ और साथ में हम डालेंगे एक ही इसके अंदर टमैटो वो भी बारी काट लेंगे हम ब अब इसके अंदर जाएगा चाट मसाला, तो एक चमबच हम यहां चाट मसाला ले रहे हैं, और सॉल्ट ले रहे हैं, टेस्ट के कोडिंग, सॉल्ट यहां कमी समाल कर रहे हैं, अब हम इसमें डालेंगे नीबु का ररस, मैं यहां पर यह दो जनों के लिए बना रही हूं, तो एक नीबु ले रहे हूं, अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाओ तो नीबु आप कम ज़्यादा कर सकते हो, तो एक नीबु का यहां पर हमने डाल दिया है, इसके अंदर रस, अब हम इसमें डालेंगे बारी कटावर धन्या, धन्या का टीस बहुत अचा आता है, स इसे की जो चना जो गरम है वो टूटे ना, तो बिल्कुल हलके हातों से हम इसे मिलाएंगे, तो बिल्कुल हमारी यह चना जो गरम चायट बनके त्यार है, पांच मिनिट लगते हैं इसे बनाने में, और यह इतनी हलकी होती है, आप इसे कभी भी का सकते हो बनाकर, तो इसे मैं सर्व कर रही हूं ये कागज की पुरिया में और वाकर इसको खाने का मज़ा कागज की पुरिया में ही आता है आप देखो कि स्ट्रीट पे भी इसी तरह से ये सर्व करी जाती है और ये बहुत हल्की होती है वेट लॉस के लिए बहुत अच्छी है क्योंकि कहीं भी कोई ओयल का समाल हमने नहीं करा है थोड़ा सा मैं डोने में सर्फ कर देती हूं तो आप देख सकते हैं दो मिनट तीन मिनट से जादा इसको बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है और इसे जटपड बनाएं और आप जटपड खाईए अगर आपको चन खाँपड़ा से जटपड़ास शेख से जटपड़ास तो तो आ देख जटपड़ास थेखरे आपको चाहाँ